Good morning student, welcome to your class. बेटा, हमने जो कल आपको लेसन सेवन सर्वनाम शब्द के बारे में समझाया था, आज हम लोग उसी चैप्टर की एक्सरसाइज करेंगे। ओके बेटा, आज आपकी एक्सरसाइज है सही सर्वनाम शब्द चुनकर खाली स्थान भरो। ओके, तो सबसे पहले क्लास वर्क डेट, डेट है आपकी twenty nine ten twenty. Okay, आपका यहाँ पे दिया हुआ है जो फिलिंग द ब्लैंक्स, यानी कि जो रिक्त स्थान दिया हुआ है, इसमें सही सर्वनाम शब्द चुनकर आपको खाली स्थान भरना है। जैसे नंबर वन पे है डैश नाम क्या है। अब यहाँ पे ऑप्शन में आपके देखिए दिया हुआ है तुम्हारा और उन्होंने। अब ये तो आपके जितने जितने भी ऑप्शन बेटे दिए हैं ये सारे आपके क्या हैं, ये सारे सर्वनाम शब्द हैं, लेकिन सही सर्वनाम शब्द इसमें से चुनकर आपको यहाँ पर फिल करना है, मतलब कि भरना है। ओके, तो आपका सबसे पहले क्या है यहाँ पर कि तुम्हारा नाम क्या है, उन्होंने क्या नाम क्या है, गलत है, तो यहाँ पे सही आंसर होगा कि तुम्हारा नाम क्या है। तो यहाँ होगा आंसर तुम्हारा, तुम्हारा नाम क्या है। ओके, फिर दूसरा है डैश घर पास ही है। अब वे या मेरा, तो आंसर होगा कि मेरा घर पास ही है, मेरा घर पास ही है। ओके, नंबर थ्री डैश समय पर विद्यालय आना अच्छा लगता है, उन्हें या ये, तो किसे समय पर विद्यालय आना अच्छा लगता है, उन्हें समय पर विद्यालय आना अच्छा लगता है। तो यहाँ आंसर हो जाएगा उन्हें, उन्हें समय पर विद्यालय आना अच्छा लगता है। ओके, नंबर फोर डैश मेरे मित्र का नाम, सॉरी मित्र का नाम सौरभ है, मुझे या मेरे, तो आंसर होगा कि मेरे मित्र का नाम क्या है, सौरभ है। तो मेरे, मेरे मित्र का नाम सौरभ है। Okay, number five Reema dash कक्षा में प्रथम आती है। ऑप्शन आपका दिया है यह या अपनी, तो रीमा अपनी कक्षा में प्रथम आती है, तो सही आंसर होगा कि रीमा अपनी कक्षा में प्रथम आती है। ओके, नंबर सिक्स, डैश देखो चाँद निकल आया। अब आपका ऑप्शन है वह या वे। तो अब ये तो होगा नहीं कि वे देखो चाँद निकल आया, आंसर होगा वह देखो चाँद निकल आया। तो सही आंसर क्या होगा? वह देखो चाँद निकल आया। ओके, एक बार से फिर हम आपको रिपीट करके बता दे रहे हैं। तुम्हारा नाम क्या है? मेरा घर पास ही है। उन्हें समय पर विद्यालय आना अच्छा लगता है। मेरे मित्र का नाम सौरभ है। रीमा अपनी कक्षा में प्रथम आती है। वह देखो चाँद निकल आया। ओके, तो बेटा ये आपको अपनी बुक में फिल करना है। ओके, आपका होमवर्क जो है, जो आपकी बुक में एक्सरसाइज वन दिया है, तारों में से सर्वनाम शब्द ढूंढ कर लिखो। जो ये यहाँ पे स्टार बने हुए हैं और जो इसमें सर्वनाम शब्द दिए हुए हैं उनको आपको ढूंढ कर यहाँ पर लिखना है। जैसे कि मैंने आपको सर्वनाम शब्द बताया, सर्वनाम शब्द क्या होता है? मैं, हम, मुझे, मेरा, हमारा, तुम्हारा, इनका, इसका, उनका, ये सारे शब्द क्या है? सर्वनाम शब्द हैं। तो आपको इसमें से सर्वनाम शब्द क्या है, जैसे कि मैं, मेरा, आपका, हमारा, उसका, इसने, उन्होंने, वे, तुमने, उन्हें, ये सारे शब्द क्या हैं आपके? सर्वनाम हैं। तो आपको सर्वनाम इसमें से ढूंढना है और अपनी यहाँ बुक में लिखना है। ओके, और आपका ये जो होमवर्क में क्लास वर्क जो मैंने अभी कराया है, इसको आपको याद भी करना है। ठीक, जो सही शब्द से आपको रिक्त स्थान मैंने भरवाया, इसको आपको लर्न भी करना है और इसमें से सर्वनाम शब्द ढूंढ के आपको यहाँ पर फिल करना है। Okay, thank you, have a nice day.